हेलो नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, स्वागत है आप सभी का। मैं हूं आपका अपना रविकांत शर्मा। सबसे ज्यादा विद्यार्थियों की एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही थी, सर एक ऐसी क्या प्लानिंग हो जिसके माध्यम से air force x group का एग्जाम, मैं तो कहूंगा एक्स वाई कोई भी हो, airforce का एग्जाम कैसे फतेह हो सकता है। X-Group को लेकर के चलूंगा मैं, साथ में थोड़ी सी चर्चा वाई ग्रुप के बारे में भी करूंगा। अगर आपने ऐसा किया, आपकी अगर ये सटीक प्लानिंग है तो निश्चित रूप से आप एग्जाम crack करने वाले हैं। मैं एक विद्यार्थी की भांति कुछ बिंदुओं पर चर्चा आपसे करूंगा और आज का सेशन जो है बहुत ही उपयोगी आप सभी के लिए रहने वाला है। तो सभी लोग बहुत ध्यान से आपको सुनना है, अच्छा लगे आप सभी को तो अपने साथियों को भी सूचित करना है और साथ में ही कमेंट बॉक्स में एक बार बांके बिहारी लाल का जयकारा जरूर आप लोग लगाएंगे। तो चलते हैं मेरे दोस्तों, बात को देखते हैं यहां से। एग्जाम को crack करने का तगड़ा प्लान क्या हो सकता है। तो सबसे पहले प्लानिंग के बीच में एग्जाम का क्राइटेरिया आप जानते हैं, आपने एग्जाम को भर दिया होगा, फॉर्म को भर दिया होगा। कई बच्चा लोग ऐसा है जो अभी जस्ट ही ट्वेल्थ में है और वो सोच रहा है कि सर मेरे लिए क्या क्या ऐसा होना चाहिए एग्जाम में। तो एग्जाम का छोटा सा क्राइटेरिया है, आपको बिल्कुल X-Group एयरमैन के लिए अविवाहित पुरुष होने चाहिए, अनमेरिड होना चाहिए, मेल या फीमेल कैंडिडेट दोनों। Ten plus two physics maths English से होना चाहिए और एग्रीगेट 50% और इंग्लिश में भी 50% मार्क्स उसके होने चाहिए। ठीक है, ये एक क्राइटेरिया है। इसके साथ एज ग्रुप, आप इस एज ग्रुप में है, फॉर्म भर सकते हैं। अब बात आती है एग्जाम को फतह करने की। असली बात यही है मेरे दोस्तों, ध्यान से देखेंगे इंग्लिश में नंबर ऑफ क्वेश्चन 20 और यहां से आप देख रहे हैं मार्क्स तो 20, हर क्वेश्चन 1 मार्क्स का ही होता है। टाइम ड्यूरेशन है 20। फिजिक्स में आप देख रहे हैं यहां से 25 क्वेश्चन 20 मिनट और यहां से आपके पास है 20 मिनट। अब सबसे बड़ा डर क्या है, अब मैं बात कर रहा हूं सबसे बड़ा डर बच्चा लोगों में समस्या क्या रहती है कि भाई 70 क्वेश्चन आपने देखे, टोटल क्वेश्चन 70 थे, आपने देखे इंग्लिश में क्वेश्चंस कितने मिले हैं मेरे दोस्तों, 20 क्वेश्चंस आपको मिले हैं। मैं बात कर रहा हूं फिजिक्स में टोटल क्वेश्चंस कितने मिले हैं आपके पास, 25। मैं बात कर रहा हूं मैथ्स में कितने क्वेश्चंस आपके पास मिले हैं यहां से, 25। तो मैं ये जानकर बड़ा आश्चर्य होगा कि अगर दुनिया में सबसे आसान एग्जाम निकालना है तो वो airforce x group का है। और दूसरा मैं इसका पर्याय कहूंगा, अगर दुनिया में सबसे हार्ड अगर कोई एग्जाम है तो वो airforce x group का ही है। बस इसमें दोनों बातों में अंतर इतना सा है, प्लानिंग का खेल है इन दोनों के बीच में, प्लानिंग का अंतर है और उस प्लानिंग पर मैं चर्चा आपसे करूंगा। कई बच्चा लोग ऐसे होते हैं कि जो मैथ्स में इतना स्ट्रांग होता है, उनका इतना स्ट्रांग मैथ होता है कि बस वो मैथ्स ही पढ़ते रहते हैं। या इंग्लिश बहुत स्ट्रांग होता है, वो इंग्लिश पे ही डिस्कस करते रहता है। फिजिक्स बहुत अच्छा होता है, फिजिक्स पे ही डिस्कस करना होता है। नहीं मेरे दोस्तों, आप पर डे खुद की एक चेकलिस्ट बनाएं। सबसे पहला सबसे पहला काम, आप सुबह जल्दी जगें। ठीक है, जल्दी जगह मतलब जब भी आप जगें, जग करके बहुत अच्छा एक अच्छे से मेडिटेशन करें। मेडिटेशन करने के तुरंत बाद ही आपका एक डेली का एक चेकलिस्ट होना चाहिए कि डेली मैंने कितने घंटे पढ़ा, डजेंट मैटर, ये चेकलिस्ट नहीं है। टाइम टेबल नहीं होना चाहिए आपका, एक प्लान होना चाहिए आपका, क्योंकि अब एग्जाम में ज्यादा वक्त आपके पास नहीं है। आप देख पा रहे हैं एक महीना ही अगर आपके एग्जाम में है तो इस तीस दिन में तीनों सब्जेक्ट आपको पढ़नी है। आपको तीस दिन में, मैं कह रहा हूं, आप पंद्रह टॉपिक भी कंप्लीट कर लेते हैं तो आप एग्जाम बहुत अच्छी तरीके से निकाल रहे हैं। इस एग्जाम की मांग यहां से आपको पता होना चाहिए कि भाई यहां से आपको क्वालिफाइंग मार्क्स जो हैं आपके जीवन में सितारे लाने वाले, जिससे आपके जीवन में सितारे लग जाएं, वो कितने मार्क्स होने वाले हैं मेरे दोस्तों, वो है फोर्टी मार्क्स। जिसको फोर्टी मार्क्स गेन कर लेगा वो समझिएगा वर्दी के काबिल है। लेकिन किंतु परंतु समस्या क्या है कि यहां से भी आपके पास मिनिमम टेन मार्क्स आने चाहिए। हालांकि सात नंबर आठ नंबर कट ऑफ जा रही है, आप दस मान करके चलिएगा। आपको तैयारी बारह की करनी पड़ेगी तब दस मार्क्स आएंगे। इसमें एक स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट आपको चूज करनी होगी। मान लीजिएगा आपने यहां अट्ठारह लिए और इन दोनों में अब आपको ज्यादा लाने की जरूरत नहीं है, ग्यारह और ग्यारह ही लाने की आवश्यकता है। कोई भी किसी का स्ट्रांग हो सकता है। अगर आपका फिजिक्स बहुत अच्छा है तो इन दोनों में ग्यारह ग्यारह नंबर लेकर के आने की तैयारी कीजिएगा। अब ऐसा नहीं है इंग्लिश मेरा कमजोर है तो मैं उसको पढ़ ही नहीं रहा हूं, या मैथ्स मेरा बहुत अच्छा है तो उसको मैं नहीं पढ़ रहा हूं। यस बॉस, दोनों को आपको पढ़ना पड़ेगा। जो आपका स्ट्रांग जोन है उसमें आपको अट्ठारह बीस नंबर लेकर के आना है, बाकी दोनों में दस दस नंबर लेकर के आना है। तीनों को बराबर वक्त देना है, पर डे तीनों को ही पढ़ना है। अगर आप ये आपका स्कोर होता है ग्यारह ग्यारह अठारह, तो मैं दावे के साथ कहता हूं आप मेरे दोस्तों वर्दी पा चुके हो। अब सबसे बड़ी एक और नेगेटिविटी बच्चा के मन में क्या होती है, जब बच्चा क्वेश्चंस करता है, वो अगर एक मिनट में किसी क्वेश्चंस को नहीं कर पाता है तो वो सोचता है कि मैं तो airforce के लायक ही नहीं हूं, क्योंकि वहां बीस मिनट ही मिलेंगे, ऐसे कैसे पेपर को मैं कर पाऊं। आप गलत रास्ते पर जा रहे हो। आपको पच्चीस में से ग्यारह क्वेश्चन करने हैं, आपके पास दो मिनट से ज्यादा टाइम मिल रहा है, पता है आपको। एक बहुत लोएस्ट मामला माना है मैंने। यहां आपको पंद्रह, अठारह, सत्रह क्वेश्चंस करने हैं, हर क्वेश्चन के लिए डेढ़ मिनट से ज्यादा वक्त मिल रहा है। तो कभी भी चिंता स्पीड की नहीं करनी है, स्पीड अपने आप बन जाएगी।
और स्पीड के लिए हमें कौन से सत्रह क्वेश्चन करने हैं यार, सत्तर मिनट में आपको चालीस क्वेश्चन सही करने हैं। और सत्तर मिनट में चालीस क्वेश्चन सही करने का मतलब है कि हर मिनट में आपके पास लगभग डेढ़ मिनट का समय आपके पास, हर एक डेढ़ कहूं और कहूं मैं वन डेढ़ मिनट से भी ज्यादा वक्त आपके पास एक क्वेश्चन के लिए है। कई क्वेश्चंस ऐसे भी होते हैं सीधा देखते ही टिक लगा करके अपने को काम हो जाता है। हालांकि इनके लिए अलग-अलग सेक्शन वाइज टाइम खुलता है, बीस मिनट, बीस मिनट, बीस मिनट, टाइम सफिशिएंट है। और मैं कहूंगा आप लायक हो इस बार airforce का एग्जाम crack करने के। एक पॉजिटिविटी की आवश्यकता है, साथ में ही आपको मॉक लगाने की आवश्यकता है। एक सटीक रणनीति क्या होगी, मान लीजिएगा आपने, अब ये तो हो गई एक छोटी सी प्लानिंग, अब आपको क्या करना पड़ेगा, यहां फिजिक्स हो गया, यहां मैथ हो गया और यहां इंग्लिश हो गया। एक ऐसी चेकलिस्ट होनी चाहिए आपके पास। सबसे पहले आपके पास स्ट्रॉन्ग टॉपिक कौन से हैं। मान लीजिएगा फिजिक्स आप ले रहे हैं और फिजिक्स में आपका कोई भी टॉपिक ले लीजिएगा, आपकी इच्छा करे, आपको लग रहा है यहां से कैपेसिटर आपका बहुत अच्छा है, संधारित्र बहुत अच्छा है, मैं कह रहा हूं तो आपने कैपेसिटर को बहुत अच्छी तरीके से तैयार करो। पहले जो आपको आता है उस टॉपिक को पकड़ना है, और जो आता है उसमें एक दिन में एक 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 टॉपिक तीनों सब्जेक्ट में होना चाहिए। तो शुरू के पंद्रह दिन की प्लानिंग यही होगी, पंद्रह पंद्रह टॉपिक आपको अगर आते हैं तो बहुत अच्छी बात है, पंद्रह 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 तक आपको पहुंचाना है। यहां आपको टेंस बहुत अच्छे आते हैं, आपको नरेशंस बहुत अच्छे आते हैं, यहाँ एक्टिव पैसिव वॉइस बहुत अच्छे आते हैं, आपको प्रपोजिशन बहुत अच्छे आते हैं, तो उसको काम करें। और साथ में ही ईडियम फ्रेज पर आप लोगों को मैथ्स में काम करने, इंग्लिश में काम करने की जरूरत है। यहां आपको बहुत अच्छा कोई भी टॉपिक आता है, पीएनसी बहुत अच्छा आता है, जो भी एक टॉपिक आता है उसको करते हुए चलें, और साथ में ही यूट्यूब पर जो क्लास चल रही है उस टॉपिक को साथ-साथ पढ़ते हुए चलें और उसकी प्रैक्टिस लगाएं। जब जब महामुकाबले हो, महामुकाबले के माध्यम से बहुत शानदार तरीके से तैयार करें। Utkarsh App पर भी आपको निःशुल्क पांच मॉडल पेपर दे रखे हैं, उनको भी बराबर आपको करने की आवश्यकता है। कुल मिलाकर के बॉस घबराने की आवश्यकता नहीं है। खुद से इस बार जिद कर लीजिएगा, भाई मैं तो इस बार वर्दी लेने के लिए बैठा हूं, मैं तो अक्टूबर का एग्जाम क्लियर करने के लिए बैठा हूं। सफलता उन्हीं को मिलती है मेरे दोस्तों। सफल कौन होते हैं? जिनको पहले से ही पता होता है मैं इस बार सफल हो रहा हूं, वही सफल होता है। देखो क्या होगा, वो जिंदगी में सफल नहीं होगा। समझ रहे हो बात को? एक व्यक्ति को दो तीन साल पहले ही पता लग जाता है कि मैं ऐसा करने वाला हूं। रोड जब जब मकान बनता है ना, तो मकान बनने से पहले ही उसकी पूरी ड्राइंग तैयार हो जाती है। इवन ऊपर यहां से सीढ़ियां चढ़ेंगी, यहां ऐसा होगा, यहां लॉबी होगी, इस जगह पर यह होगा, पूरा रोड मैप तैयार होता है। तो वो एकदम उसी के अकॉर्डिंग हुबहू बनता है वो। और वही रोड मैप आपको अपने जीवन का, आपको अपने एग्जाम का बनाने की आवश्यकता है। क्या ऐसा हम सोचते हैं कोई मकान बनता है तो देखेंगे कहां रूम बन जाएगा, यहां किचन, कहीं देख लेंगे, जैसा बनेगा चलता वो चलेगा। बॉस वो बन ही नहीं सकता।
नीट एंड क्लीन एक स्केच खींचिएगा अपने जीवन का और बस उसी स्केच पर अपने को काम करने की आवश्यकता है। तो एक छोटा सा स्केच मैंने दिया है और इसको आप अपने अनुसार थोड़ा सा ढालने का प्रयास करें। प्रतिदिन तीनों सब्जेक्ट पढ़ें, निश्चित रूप से एक पॉजिटिविटी आपके मन में होगी। बेहतर तरीके से हम क्लासें जो ले रहे हैं उसके माध्यम से भी होगी। निश्चित रूप से पॉजिटिविटी आपको इस पूरे सेशन से आपको आई होगी। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके दें कि आपकी किस प्रकार की इस बार पॉजिटिविटी है। साथ में ये प्लान अपने सभी साथियों को भी सूचित करें और मुझे बताएं कि इस बार सर मेरा सिलेक्शन तो पक्का है भाई, तो समझ लीजिएगा उसका सिलेक्शन कंफर्म है। चलते हैं, फिर मिलेंगे ऐसी इंफॉर्मेशन वीडियो के साथ अगली फिर कभी भी क्लास में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, राधे राधे।